Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Communication के बारे में। पिछले वीडियो में हम लोगों ने चैप्टर का एक पिलर जो है वो कंप्लीट कर लिया है। Lifelines of national economy की बात करें तो lifelines of national economy, lifelines का ऑब्जेक्टिव क्या है? कनेक्टिविटी डेवलप करना, ठीक है, इसीलिए लाइफलाइन कह रहे हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से ट्रांसपोर्टेशन कनेक्ट किए हुए हैं हमें, तो वो ट्रांसपोर्टेशन क्या हो गया, एक मींस ऑफ Communication हो गया। अब Communication अपने आप में हमें जोड़ के रखता है। तो अब हम चैप्टर के सेकंड पिलर पे आ गए हैं। Second lifeline of national economy जो है वो Communication है, कि Communication किस तरह से देश को जोड़े रखा है, वो सारी चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आप, ये टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि प्लीज डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है, ताकि आपको क्या मिलते रहे, नोट्स मिलते रहे, अपडेट्स मिलते रहे कि कब कौन सा सेशन आने वाला है, कब कौन सी क्लास है। क्लियर है? ये पहली चीज हो गई। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज ये है कि टेलीग्राम चैनल के साथ साथ में आप Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, ठीक है, कि यहां पर बहुत सारे फीचर्स हैं जो आपको कहीं ना कहीं, अ, बेनिफिट्स देने वाले हैं। जैसे स्पेशल क्लास होती है जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है, उसके अलावा क्विज होते हैं, उसके अलावा नोट्स आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ओपन हाउस सेशन होते हैं जिसमें हम वन टू वन कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं for free using the code D I G R A J, Digraj. इस कोड का इस्तेमाल करके आप इन सारे फीचर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सप्लोर कर सकते हैं। Communication, अब communication lifelines of national economy में क्यों इंपॉर्टेंट? क्योंकि हमें जोड़ के रखे हुए हैं और ये आजकल की बात नहीं है। Communication is not a new phenomenon, ठीक है। मतलब Communication क्या है कि मैं आपसे बात कर पा रहा हूं, आप मुझसे बात कर पा रहे हैं, हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये Communication है। और Communication एक न्यू फिनोमिनन नहीं है कभी से भी। मतलब कि जब से ह्यूमन सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ है, पहले भाषाएं नहीं थी तो लोग इशारों से बात करते थे, ठीक है, इशारों से बात करते लेकिन कम्युनिकेट करते थे, ठीक है। फिर क्या है, भाषाएं आई तो लोग बात कर, ऐसे बात करने लगे कि हाँ आवाज से बात कर रहे हैं, मतलब उस भाषा का इस्तेमाल करके। फिर क्या है, लोग दूर हो गए तो उन्होंने पत्र लिखना चालू कर दिया, कबूतर उड़ा देते थे, ठीक है। तो इस तरह से Communication जो है ना, लोग आपस में जुड़े हुए हैं और लोगों का आपस में जुड़ना एक न्यू फेनोमेनन नहीं है, ठीक है, ये पुराने समय से हम आपस में जुड़े हुए हैं। क्लियर हुआ? हम भी आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक। तो but the pace of change has been rapid in modern times. लेकिन ये जो लोगों का आपस में कनेक्शन है ना, लोगों का आपस में Communication जो है, तो इसका जो पेस है चेंज का, कि पहले जैसे कबूतर उड़ा के बात कर लिया करते थे, पत्र पहुंचा देते थे, और आज आप क्या देखोगे तो आज, अ, बहुत सारे दूसरे अलग-अलग तरीके हो गए एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के। अभी लाइव सेशन में आप उधर से लिख के पहुंचा देते हो, मैं आपको बोल के बता देता हूं, ठीक है। फिर क्या आता है, फिर जैसे अगर आप देखेंगे तो इंटरनेट पे आप मल्टीपल तरीके से वीडियो कॉल्स हैं, वीडियो मतलब आज के समय में कनेक्टिविटी तो आज से 10 साल पहले से और बेहतरीन हो गई है, ठीक है। नॉर्मल फोन कॉल की अपेक्षा वीडियो कॉल हो जाता है, वॉइस मैसेंजर हो जाता है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो यहां पे वही बताया गया है कि जो पेस ऑफ चेंज है ना, pace of change has been rapid in modern times, fine, rapid in modern times. और उसमें आप जैसे देखोगे तो लोग कैसे कम्युनिकेट करते हैं, तो Communication को ब्रॉडली हम क्या करते हैं, दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं।
एक हो गया पर्सनल Communication और दूसरा हो गया मास Communication. पर्सनल Communication और मास Communication में क्या डिफरेंस है? देखो, पर्सनल Communication मतलब क्या है कि आपका फोन आपके फोन को आपने कान से लगाया, ठीक है, और वो उधर जिसके कान में दूसरे जिसे फोन लगाया उसी को सुनाई देगा, until and unless it is not a conference call. तो आप क्या है, जब पर्सनली किसी से कम्युनिकेट करते हैं तो वो पर्सनल Communication हो जाता है, ठीक है। और मास Communication क्या है? मास Communication में आपने एक तरह से भंडारा कर दिया। भंडारा कैसे कर दिया? तो फॉर एग्जांपल ये यूट्यूब क्या एक मास Communication का मीडियम है। कैसे मास Communication का मीडियम है कि ये वीडियो आप देख रहे हैं, आपकी क्लास में जो आपके बाजू में दोस्त बैठता है वो भी देख रहा होगा, अगर आपने बताया होगा तो बताते हो कि नहीं, ठीक है। और इस तरह से क्या होता है कि मल्टीपल पीपल को जब आप क्या कर रहे हैं एक साथ टारगेट कर लेते हैं, एक साथ अपना मैसेज डिलीवर कर सकते हो, तो मास Communication में आ जाएगा। एग्जाम्पल्स तो पर्सनल सेलफोन हो गया, लेटर्स जो आप पर्सनली लिख रहे हैं वो सब पर्सनल Communication, Communication का पार्ट हो गया। और वैसे ही मास Communication में न्यूज़पेपर, टेलीविजन, सोशल मीडिया, ये सब मास Communication का पार्ट है, ठीक है। तो अब यहां तक अगर हम चीजों को कनेक्ट करें तो क्या है कि Communication एक कोई नया फिनोमेना नहीं है। Communication over the period of time, ठीक है, since the inception of human beings हम कम्युनिकेट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ में। क्लियर हुआ? यह है कि इस Communication का जो तरीका है, ठीक है, वेज ऑफ Communication जो है तो over the period of time change जरूर हुए, वेज ऑफ Communication चेंज जरूर हुए हैं, ठीक है। कुछ पर्सनल Communication होते हैं, कुछ मास Communication होते हैं। तो अब आपको अगर एक क्वेश्चन दो नंबर में आ जाता है कि differentiate between personal Communication and mass Communication, तो लिख पाओगे ना। तो personal Communication include all those means of Communication which are used to communicate personally with one another, and mass communications are those means of Communication, ठीक है, which are used to communicate with the general masses in one go, ठीक है। एक साथ में आप क्या कर दे रहे हो, सबके साथ कम्युनिकेट कर पा रहे हो। इधर एग्जांपल लिख दो, इधर एग्जांपल लिख दो, दैट्स इट, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं तो Communication के अलग-अलग तरीके रहे हैं। तो जैसे इंडियन पोस्टल नेटवर्क एक तरीका, तरीका हो गया, एक चैनल हो गया इंडियन पोस्टल नेटवर्क, ठीक है। इंडियन पोस्टल नेटवर्क की अगर तारीफ में कुछ कहा जाए ना तो it is one of the largest postal network in the world. Indian postal network जहां बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां जो हैं वो अपना कह सकते हैं पार्सल नहीं पहुंचा सकती, बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज जो अपना नेटवर्क नहीं पहुंचा सकती, अपने लोगों को स्टैब्लिश नहीं कर सकती है, देश के उस आखिरी कोने में भी आपको इंडियन पोस्टल नेटवर्क जाता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है it is largest in the world, ठीक है, लार्जेस्ट पोस्टल नेटवर्क है। पोस्टल नेटवर्क में क्या पहुंचाओगे आप? पत्र, चिट्ठी, पैसा, ये सारी चीजें पहुंचाते हो, ठीक है। तो अब पत्र की बात आती है ना तो थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक हो जाता हूं, ऐसा नहीं कि किसी, किसी ने मुझे पत्र लिखे हो बहुत सारे, लेकिन आप क्या है कि एक टाइम पीरियड रहा था, एक टाइम पीरियड था जब क्या था, मतलब मैं, मैंने भी शायद ये टाइम पीरियड देखा नहीं है, लेकिन उस चीज को कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना कि वो जनरेशन का जो ट्रांजिशन है, अब आपकी जनरेशन, मैं भी ऐसा नहीं कि बाबा आदम के जमाने का हूं, लेकिन एक चीज बता रहा हूं कि जैसे नाइंटीज के जाने के बाद में, नाइंटीज के जाने के बाद में और अर्ली ट्वेंटीज वाला जो पीरियड रहा है, तो वहाँ पे ये प्रचलन था कि पत्र आते थे घरों में, देखते थे कि आप किसी ने आपको कुछ लिख के पहुँचाया, चिट्ठी आई है, ठीक है। तो वो उस, उस चीज के हिसाब से क्या है, इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है तो बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेटवर्क है, ठीक है। इट हैंडल्स पार्सल्स, तो पार्सल्स तो आज भी हम पहुंचाते हैं, ठीक है। मुझे ही पार्सल में बहुत सारी चीजें आती है, जैसे ये स्लाइड चेंजर बाद में आया था पार्सल से, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, it handles parcels as well as personal written communications. तो पर्सनल रिटन कम्युनिकेशंस का प्रचलन कम हो गया, व्हाट्सएप पे सीधे टाइप करके पहुँचा देते हैं, लेकिन इंडियन पोस्टल नेटवर्क का काम ये होता था कि वो पार्सल्स और साथ ही साथ पर्सनल रिटर्न कम्युनिकेशंस को हैंडल करता है, ठीक है। अब अगर आप जिसे देखेंगे तो कुछ मेल्स जो होते हैं, कुछ, कुछ चीजें फर्स्ट क्लास मेल की कैटेगरी में आती है, कुछ चीजें सेकंड क्लास मेल की कैटेगरी में आती है। यहाँ बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। देखो फर्स्ट क्लास मेल कौन से हैं, तो आप Communication पढ़ रहे हैं, Communication में पर्सनल मींस ऑफ Communication और मास Communication दो चीज होती है। पर्सनल मींस ऑफ Communication को जैसे फैसिलिटेट करने के लिए एक इंपॉर्टेंट चैनल जो है वो है Indian postal network. Indian postal network में जैसे आप देखेंगे तो कुछ फर्स्ट क्लास मेल्स होते हैं, तो इसमें कार्ड्स और एनवेलप्स होते हैं। लिफाफे में हो सकता है कि गाँव से किसी ने, मतलब शहर से किसी ने अपने बूढ़े माँ बाप के लिए गाँव में क्या है दो हजार रुपए का एक लिफाफा पहुँचाया हो, ठीक है। तो इस तरह से पैसे भी पहुँचाए जाते थे। तो फर्स्ट क्लास मेल में कार्ड्स और एनवेलप पहुँचाए जाते हैं। Airlifted between station covering both land and air, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इन्हें एयरलिफ्ट किया जाता था। ये देखो, ये इंपॉर्टेंट मेल्स हैं, फर्स्ट क्लास मेल्स जो है इंपॉर्टेंट मेल्स की कैटेगरी में आते हैं। मान लो किसी को इंपॉर्टेंट लेटर है, किसी को कोई अर्जेंट क्या करना, पैसे पहुंचाना, ये सारी चीजें जो रहती थी, ठीक है। तो आज, अब आज क्या है, आज देखो कैसे चीजें डिजिटलाइज हो रही है, आगे भी पढ़ेंगे हम डिजिटल इंडिया वाला एक टॉपिक, ठीक, मतलब इसी टॉपिक में आगे तो अगली स्लाइड पे बताता हूं मैं आपको। तो लेकिन पहले ऐसा होता था कि जब कोई इतना ज्यादा ऑनलाइन नेट बैंकिंग वगैरह नहीं होती थी तो पैसे भी पहुंचाए जाते थे। तो ये क्योंकि इंपॉर्टेंट मेल्स होते हैं फर्स्ट क्लास मेल्स, तो इसमें फर्स्ट क्लास मेल में पहुँचाने में खर्चा भी ज्यादा लगता था। साथ ही साथ इन्हें एयरलिफ्ट किया जाता था between stations covering both land and air, तो बाय एयर ये मेल्स की डिलीवरी हो जाती थी। अब सेकंड क्लास मेल जो होते हैं, तो सेकंड क्लास मेल रिलेटिवली उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो जिसमें बुक पैकेट्स हो गया, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर हो गया, पीरियोडिकल्स हो गया, ये सब सेकंड क्लास मेल में आ गए। तो carried by surface mail covering land and water transport. तो airlift first class mail important रहते तो इन्हें दिल्ली से मुंबई पहुंचाना तो बाय एयर पहुँचा दिया जाता था। लेकिन ये जो है ना, तो they these type of mails, second class mails जो है, तो इन्हें सरफेस मेल्स के थ्रू पहुँचाया जाता। तो रेलवेज हो गया, वाटरवेज हो गया, लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, उसके थ्रू पहुँचाया जाता है। और ये उतना महँगा नहीं होता पड़ता था, सेकंड क्लास मेल कम खर्चे में हो जाता था, ठीक है। और सेकंड क्लास मेल की एक और चीज क्या है विशेषता कि हाँ, ये उतनी इंपॉर्टेंट चीजों को कैरी नहीं करता था। क्लियर हुआ? तो जैसे फर्स्ट क्लास मेल्स इस तरह से लेटर्स, एनवेलप्स वगैरह हो गए, सेकंड क्लास मेल्स में आपके क्या हो जाते हैं, सरफेस मेल्स पे जो पार्सल्स वगैरह होते हैं, पैकेट्स, बुक पैकेट्स वगैरह, ये सारी चीजें आ जाती है। क्लियर हुआ? To facilitate quick delivery of mails in large towns and cities, six mail channels have been introduced recently. तो अब जैसे आप देखेंगे इंडियन पोस्टल नेटवर्क ने अपनी डिलीवरी को और बेहतरीन तरीके से फैसिलिटेट, मतलब अपने डिलीवरी को और फास्ट करने के लिए 6 डेडिकेटेड मेल चैनल्स एस्टैब्लिश किए। वो कौन से मेल चैनल्स हैं? तो जैसे राजधानी चैनल हो गया, मेट्रो चैनल हो गया, green channel, business channel, bulk mail channel and periodical channels, ठीक है। तो इस तरह से छह जो है डेडिकेटेड चैनल्स जो है, 6 mail channels have been introduced recently by Indian postal network. समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं। तो ये इंडियन पोस्टल नेटवर्क एक चैनल ऑफ Communication है, उसके अलावा भी तो कम्युनिकेट करते हैं। तो one of the largest telecom network in India is India one of the largest telecom network in Asia. हाँ, वही मैं सोच रहा क्या लिखा है। तो अब दूसरा तरीका क्या है लोगों के बीच में Communication बढ़ाने का? इंडियन पोस्टल नेटवर्क ने आपके जो मेल्स रहते हैं, पार्सल्स, पैकेट्स, लेटर्स, वो हो गया। दूसरा तरीका यह है टेलीकॉम सेक्टर के थ्रू हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। तो जैसे आपने ट्रांसपोर्टेशन में लैंडवेज, एयरवेज, वाटरवेज पढ़ा था ना, वैसे ही Communication में अलग-अलग मींस ऑफ Communication पढ़ रहे हो। और मैंने आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में इंट्रोडक्टरी वीडियो में ही बताया था कि Communication और ट्रांसपोर्टेशन को सेक्लूजन में मत देखना कि Communication अलग है, ट्रांसपोर्टेशन अलग है। ट्रांसपोर्टेशन को बेहतर बनाना है तो Communication उसमें मदद करता है आपकी। कैसे? कि आप यहां से निकल रहे हो, फोन लगा के बता दोगे हाँ मैं निकल गया, तो ट्रांसपोर्टेशन को फैसिलिटेट कर रहा है Communication. आगे समझ में? तो Communication, ट्रांसपोर्टेशन, सारी चीजें एक साथ मिलके क्या करती हैं, चीजों को कनेक्ट करती है, lifelines of national economy बनती है। तो अगर आप यहां देखेंगे तो India, India is considered as the one of the largest telecom network in Asia. India is considered as the one of the largest telecom network. मतलब क्या है, क्योंकि इंडिया जो आप देखोगे एशिया में सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री चाइना, चाइना के बाद हम पीछे खड़े हैं इंडिया, ठीक। तो उस सेंस में अब जब इतनी सारी जनता जनार्दन है, और जनता जनार्दन जो है तो वो क्या है, हर, हर एक इंसान क्या है रखा है, आज क्या कर रहा है, अपने जेब में एक सेलफोन लेके घूम रहा है, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि जितने ज्यादा सेलफोन होंगे उतने ज्यादा टेलीकॉम नेटवर्क जो होगा वो एक्सपैंड होगा, उतनी ज्यादा सिम्स होंगी, उतने ज्यादा आप क्या कह सकते हैं कंज्यूमर बेस होगा। तो इंडिया को, इंडिया को one of the largest telecom network in Asia consider किया जाता है, क्योंकि हमसे आगे चाइना भी है। समझ में आया? More than two third of the villages in India have already been covered with subscriber trunk dialling STD telephone facility. ये देखे होंगे आपने बूथ इस तरह के, ठीक है। अब जो विलुप्त हो गए थोड़े से विलुप्त ऐसे हो गए कि अब क्या है, अब क्योंकि सबके पास पर्सनल फोन है तो अब इन, अ, एसटीडी बूथ्स में लोग जाना कम पसंद करते हैं, लेकिन, लेकिन इसका भी एक जमाना था। क्या होता था, ऐसे सिक्के डालने वाले भी आते थे, सिक्के डालो वो घुमाओ चक्रा एक, ठीक है, तो फिर वो ट्रिंग ट्रिंग बजता था और फिर एक मिनट बात होती तो अगर सिक्का नहीं डाला तो कट जाता था फोन। कभी क्या है इससे फोन, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि एसटीडी हो गया, पीसीओ हो गया, आईएसडी हो गया, तो ये सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग जो है, तो इसके ये जो फैसिलिटी है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नियरली टू थर्ड विलेजेस को एसटीडीज के थ्रू कनेक्ट करके रखा है, जिनका आजकल इस्तेमाल कम है, लेकिन फिर भी जिन एरियाज में कह सकते हैं कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स के नेटवर्क नहीं पहुंचते, वहां गवर्नमेंट ऐसे पहुंच जाती है, ठीक। फिर क्या है, the government has made special provisions to extend 24 hours STD facility to every village in the country, ठीक है। गवर्नमेंट ने स्पेशल प्रोविजन बनाए हैं क्या कि 24 आवर्स एसटीडी फैसिलिटी रहे ताकि कनेक्टिविटी बनी रहे, चाहे कितना भी रिमोट विलेज क्यों ना हो। Integrating the development in space technology with communication technology, और ये कैसे पॉसिबल हो पाया, क्योंकि आप स्पेस टेक्नोलॉजी को Communication टेक्नोलॉजी से जोड़ रहे हैं। तो क्या है, सैटेलाइट कनेक्शंस वगैरह जो इसके थ्रू आज क्या है आज इंटरनेट, कॉल्स, ये सारी चीजें 24 आवर्स अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि अब सब कुछ सैटेलाइट Communications के थ्रू जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर क्या है, फिर आगे अगर बढ़ते हैं तो अब यहाँ पे अब आपको ट्रांजिशन समझ में आ रहा है कि कैसे सिर्फ हम पहले फोन पे बात करते थे Communication के हिसाब से, लेकिन आज चीजें डिजिटलाइज हो रही है कि आज आप फोन से सब कुछ कर रहे हैं। फोन से पैसा भी ट्रांसफर हो रहा है, फोन से बुकिंग भी हो रही है, फोन से आप जैसे देखेंगे तो क्या पढ़ाई भी हो रही है, सब कुछ फोन से हो पा रहा है, ठीक है। तो डिड यू, मतलब आप जैसे अगर यहां समझेंगे तो ये डिजिटल इंडिया जो है ये डिजिटलाइजेशन को दर्शाता है। Digital India is an umbrella program to prepare India for a knowledge based transformation, ठीक है। Knowledge based transformation in the sense कि लोगों को ज्ञान दिया जाए डिजिटलाइजेशन के बारे में, ठीक है। It focuses on the focus of digital India program is on being transformative to, to realize transformative, transformative to realize Indian talent plus information technology to convert a India for tomorrow. It is also making technology central to enabling change. मतलब डिजिटल इंडिया का कुल मिला के जो ऑब्जेक्टिव है वो तीन शब्दों में समझ सकते हैं हम, क्या कि इंडियन टैलेंट जो है, IT, इंडिया में टैलेंट की कमी नहीं है, ठूस ठूस के भरा है, ठीक है, टैलेंट ठूस ठूस के भरा है। उस इंडियन टैलेंट को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मदद से, IT की मदद से, यहां पे फिर IT आ गया एक और, IT की मदद से हम क्या कर सकते हैं, इंडिया टुमारो बना सकते हैं। मतलब कल का जो भारत बनेगा हमारा वो कैसा हो, कल का भारत जो हम बनाए तो वो कहीं ना कहीं जो वर्ल्ड में चेंज आ रहा है, ड्रास्टिक डिजिटलाइजेशन आ रहा है, उस डिजिटलाइजेशन का इस्तेमाल करके आगे बढ़े, ठीक है। एक डिजिटल डिवाइड वाली चीज भी होती है कि जैसे आज अगर आप देखोगे तो आज हर इंसान क्या है वो मतलब आज की जनरेशन जो है, अब बच्चा पैदा होता है दो साल का होता है पूरा फोन चलाने लगता है, लेकिन वहीं पे कोई बुजुर्ग है जो साठ साल के हो गए तो उनको ऐसा लगता है यार ये दो साल में सीख गया, मैं साठ साल का हो गया अभी तक नहीं सीख पाया, ठीक है। तो एक डिजिटल डिवाइड भी है सोसाइटी में, ठीक है, that is also a matter of concern. और उसी, उसी के चलते डिजिटल इंडिया जैसे ड्राइव्स चलाए जाते हैं ताकि क्या हो कि डिजिटल लिटरेसी को प्रमोट किया जाए। फॉर एग्जांपल, ये आपने भी देखा होगा कि हो सकता है कि आप जितना कंफर्टेबल हैं फीचर्स के साथ में, फोन्स के साथ में, वेबसाइट्स के साथ में, अलग-अलग इंटरफेस के साथ में, उतना आपके पेरेंट्स नहीं हो पाए होंगे, ठीक है। तो digital drive, digital, digitalization, education for digital India is also very important and the focus of digital India is that only, क्या कि इंडियन टैलेंट को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ के कल का भारत इंडिया टुमारो बनाया जाए, ठीक है। And is also and is on making technology central to enabling change, ठीक है। तो अगर बदलाव कल को आता है सोसाइटी में तो टेक्नोलॉजी सेंट्रिक हो, लोग अडेप्टिव हो कि हाँ हम टेक्नोलॉजी के साथ में कंफर्टेबल हैं, समझ में आया, ये चीज रहती है। अब मास Communication की अगर हम बात करें तो provides entertainment and creates awareness among people about various national programs and policies. तो पर्सनल Communication में आपने क्या देख लिया, पर्सनल Communication में आपने इंडियन पोस्टल नेटवर्क देख लिया। इंडियन पोस्टल नेटवर्क पर्सनल Communication का ही तरीका है ना कि आप जो लेटर लिख के पहुंचाएंगे तो पोस्टल नेटवर्क लेके जरूर जा रहा है, पोस्टमैन डाकिया डाक लाया, ऐसा गाना भी आता था ना एक, ठीक है। तो वो डाकिया आपका डाक लेके जाएगा, लेकिन ऐसा तो नहीं लोगों को पढ़ते पढ़ते सुनाते हुए जाएगा, वो पर्सनल मींस ऑफ Communication था, ठीक है। Telecom personal means of communication में आ गए। अब अगर आप मास Communication पे जाते हो तो मास Communication में क्या क्या है, मतलब वही है कि आप बहुत सारे लोगों से एक साथ कम्युनिकेट कर पाओ, वो मास Communication की मदद से करोगे। तो Mass communication provides entertainment and create awareness among people about various national programs and policies. तो मास Communication का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि लोगों को एंटरटेन किया जा सके। मतलब हर दिन काम काम काम, उसमें क्या होगा कि आदमी एंटरटेन नहीं होगा तो एक दिन बैठ जाएगा खाली, ठीक, मतलब थक के। लेकिन यहाँ पे आप क्या देखेंगे कि एंटरटेनमेंट भी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो जैसे अगर आप देखेंगे तो मास Communication जो होता है it provides entertainment and creates awareness among people, ठीक है, about various national programs and policies, ठीक है। तो जैसे अब क्या हो रहा है कि फॉर एग्जांपल आपने देखा ही होगा मास Communication में जैसे टेलीविजन हो गया। अब टेलीविजन पे जब चुनाव आने रहेंगे तो मेरा वोट मेरा अधिकार करके एडवर्टाइजमेंट आएंगे, अमिताभ बच्चन आएंगे वहां पे एडवर्टाइजमेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि वो मास Communication की मदद से आप अवेयरनेस लोगों तक पहुंचा सकते हो। आप देखते होंगे यूट्यूब पर भी आपको बहुत सारे ऐसे एड मिलते होंगे जो किसी चीज का प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, जो किसी चीज का आ, कह सकते हैं, आ, आ, किसी चीज की मार्केटिंग नहीं कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, अवेयरनेस, जस्ट फॉर अवेयरनेस कुछ ऐड आते हैं, जैसे मास्क लगाओ वाला, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि मास Communication एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकता है लोगों तक मैसेज पहुंचाने के लिए, लोगों के एंटरटेनमेंट का भी, ठीक है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम आपके वीडियो देख के एंटरटेन ही हो लेते हैं, ठीक है। तो मास Communication क्या है, एंटरटेनमेंट का भी एक जरिया होता है। तो अब उसके लिए क्या है, उसके लिए जैसे रेडियो हो गया, दूरदर्शन हो गया। रेडियो क्या है, तो ऑल इंडिया रेडियो आकाशवाणी जो है, एक समय था जब एंटरटेनमेंट कैसे होता था पता है, जब एंटरटेनमेंट ऐसे होता था, मतलब ऐसे कुछ आपने, अब ये चीजें मूवीज में ही देखने को मिलती है, लेकिन ये एक समय पे लोगों की लाइफ का पार्ट था। क्या कि एक रेडियो रख लिया है, पूरा गांव बैठ गया आजू बाजू, उसमें कमेंट्री चल रही है, क्रिकेट चल रहा है और मजे ले रहे हैं, ठीक है। तो वो भी एक तरीका था एंटरटेनमेंट का। तो वैसे रेडियो जो है, all India radio, Akashvani was was कहना सही रहेगा क्योंकि अब उतना इंपॉर्टेंस रह नहीं गया है, लेकिन फिर भी आज भी जैसे आप देखोगे तो जो न्यू रेडियो चैनल्स हैं, अब दुनिया भर के रेडियो चैनल आ गए हैं। कैसे, 98.5, माई एफएम, रेड एफएम, ठीक है, रेडियो मिर्ची, आलू भटे, पका, पता नहीं कौन कौन से कितने सारे रेडियो नेटवर्क्स आ गए। लेकिन उसके अलावा भी जैसे अगर आप देखोगे तो जो गवर्नमेंट ओन्ड रेडियो चैनल है जो अवेयरनेस के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए यूज किया जाता है, आकाशवाणी, ठीक है, तो वो एक आकाशवाणी हो गया। फिर दूरदर्शन जो है, तो दूरदर्शन इज लीग अपार्ट, दुनिया में कहीं भी कुछ भी होता रहे सब अलग अलग अपनी टीआरपी में लगे रहते हैं। दूरदर्शन देता है क्वालिटी कंटेंट। अभी मैं आप लोगों को एक होमवर्क देता हूं, आप बताएंगे कि आपका और दूरदर्शन का क्या संबंध रहा है। कभी देखा है दूरदर्शन पे कुछ, कौन से प्रोग्राम्स देखे हैं? बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स एक समय पे आते थे, ठीक है। तो दूरदर्शन न्यूज से लगा के, मैच लगा के, संडे वनडे को पिक्चर दिखा के, जो घरेलू प्रोग्राम्स आते हैं वो दिखा के, सारी चीजें जो है दूरदर्शन पे आपको जानने को मिल जाती थी। तो अब जैसे गवर्नमेंट का रेडियो चैनल आकाशवाणी हो गया, गवर्नमेंट का टेलीविजन चैनल जो है, ठीक है, गवर्नमेंट ओन्ड। अब जैसे और भी चैनल्स है बहुत सारे टेलीविजन चैनल्स में आप देखोगे, जी हो गया, सोनी हो गया, कितने सारे अलग अलग कलर्स वलर्स, बहुत सारे चैनल। लेकिन गवर्नमेंट का जो मास Communication का मीडियम है इन टेलीविजन, ठीक है, तो टेलीविजन चैनल जो है वो है दूरदर्शन, ठीक। The national television channel of India is one of the largest terrestrial network in the world. और Doordarshan one of the largest terrestrial network इसलिए क्योंकि इसके यूजर्स इतने, हर घर में टीवी में दूरदर्शन मिल जाएगा, ठीक, वो चीज हो गई है। India publishes a large number of newspapers and periodicals annually. तो मास Communication में रेडियो हो गया, टेलीविजन हो गया, उसके अलावा क्या है, उसके अलावा न्यूज़पेपर्स और पीरियोडिकल्स भी आते हैं। न्यूज़पेपर्स डेली वाले हो गए, पीरियोडिकल्स मान लो कि कोई मंथली मैगजीन होगी तो वो पीरियोडिकल्स की कैटेगरी में आ जाएंगी, ठीक है। तो जैसे अगर आप क्या देखेंगे, जो मास Communication में गवर्नमेंट का जो गवर्नमेंट प्रेस रिलीज करती है, तो गवर्नमेंट प्रेस रिलीज किससे करती है, पीआईबी, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं तो वो पीआईबी के पीछे लगे रहते हैं कि हाँ यहाँ पे कुछ जेन्युइन प्रेस रिलीज आएगी। फिर दूरदर्शन चैनल हो गया, सत्यम शिवम सुंदरम, उसका टैगलाइन ही अपने आप में इतना दमदार है। फिर वैसे ही क्या होता है गवर्नमेंट के अगर आप जैसे देखोगे तो India is largest, India is the largest producer of feature films in the world. Feature films मतलब क्या है कि आप इंडिया में जैसे देखोगे तो बॉलीवुड, हॉलीवुड, टॉलीवुड और फिर भोजपुरी सिनेमा, नॉर्थ ईस्ट की अलग सिनेमा, कितनी सारी मूवीज बनती है हमारी कंट्री में, ठीक है। और फिर क्या है, आजकल क्या है, हर कोई फिल्म प्रोड्यूसर, फिल्म मेकर बन जाता है। कैसे, कैमरा उठाना है बस, शॉर्ट फिल्म बनाएंगे, अपने यूट्यूब चैनल पर डाल देंगे, बन गए हम भी, ठीक है, हम भी फीचर फिल्म बना रहे एक तरह से। तो इस तरह से इंडिया जो है, India is largest producer of feature films in the world. समझ में आया? The central board of film certification, ये ध्यान रखना, central board of film certification का काम क्या है, वो केची लेके ही घूमते हैं। केची लेके इसलिए घूमते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि किसी सीन को सेंसर करना है, किसी मूवी को सेंसर करना है, कुछ कट करना है, तो वो काम कौन करता है? क्योंकि अब देखो क्या होता है, आ, हर चीज को सेंसर किया जाता है वैसे तो, लेकिन न्यूज़पेपर्स हो गया, पीरियोडिकल्स हो गए, इसका उतना इंपैक्ट नहीं होगा। लेकिन मूवीज वगैरह जो विजुअल प्रेजेंटेशन दिया जाता है वो तो समाज को आ, वो क्या दिखा रहे हो आप, उसको सेंसर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो central board of film certification जो है, ठीक है, ये क्या है, central board of film certification is the authority to certify both Indian and foreign films. Indian और फॉरेन फिल्म्स को सर्टिफाई करने के लिए जो है central board of film certification जो है उसका ये काम होता है, ठीक है। तो फिल्म्स वगैरह जो हो गया, ये भी एक मास Communication का पार्ट हो गया। तो ये सारा सब कुछ आपने मास Communication में पढ़ा, Communication में पढ़ा। तो एक बार हम क्या करते हैं, सारी चीजों को समेट लेते हैं। Communication as a means of communication, as a means of communication, ठीक है। तो Communication क्या है, lifelines of national economy की तरह कैसे आपको समझ में आया, क्योंकि हमें जोड़ के रखता है पर्सनल लेवल पे भी, मास लेवल पे भी। पर्सनल लेवल पे इंडियन पोस्टल नेटवर्क, टेलीकॉम्स के बारे में आपने पढ़ा, वैसे आप डिजिटलाइजेशन के बारे में भी पढ़ रहे हैं। दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज जो आपने मास Communication में देखी तो गवर्नमेंट का रेडियो चैनल है, आकाशवाणी, टेलीविजन चैनल है, दूरदर्शन, ठीक है। वैसे ही न्यूज़पेपर्स और पीरियोडिकल्स भी बहुत सारे कंट्री में प्रिंट होते हैं, ठीक। Film certification, films largest producer of कह सकते हैं फीचर फिल्म्स हैं अगर इंडिया, तो यहाँ पे उन फिल्म्स को सर्टिफाई करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, सेंसर करना भी जरूरी है। तो वो सारा सब कुछ आपने इस वीडियो में पढ़ा, जाना, समझा। दो पिलर्स चैप्टर के हमारे कंप्लीट हो गए, ट्रांसपोर्टेशन, Communication, दोनों ही lifelines of national economy है। तीसरी चीज है ट्रेड, तो ट्रेड को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.